भगवान श्री राम श्री राम लला विराजमान के चरणों में पहुँचे हैं राष्ट्र मंगल की कामना करने के लिए। प्रमुख महंत सत्येंद्र दास जी महाराज दीप देकर प्रधानमंत्री Narendra Modi राष्ट्र कल्याण की कामना कर रहे हैं, क्योंकि असतो मां सद्गमय, तमसो मां ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतम गमय, यह हमारे वेदों में कहा गया है, यह हमारे मनीषियों ने कामना की है। प्रधानमंत्री जो कि नए भारत के अभ्युदय की कामना लेकर ही वहाँ पहुँचे हैं, पुष्पांजलि अर्पित कर रहे हैं श्री राम लला विराजमान को। प्रधानमंत्री इसके बाद राष्ट्र द्वारा प्रस्तुत की जा रही कार्यांजलि का भी अवलोकन करेंगे, जबकि दिव्य, भव्य, नव्य भगवान श्री राम के मंदिर के निर्माण कार्य के वो साक्षी बनेंगे और जिसका सौभाग्य उन्हें हासिल हुआ था पाँच अगस्त साल 2020 को भूमि पूजन करने के ज़रिए। तो इस समय दीप प्रज्वलित करके भगवान श्री रामलला विराजमान के दरबार में प्रधानमंत्री Narendra Modi समूचे राष्ट्र की ओर से राष्ट्र कल्याण की कामना कर रहे हैं, विश्व कल्याण की कामना कर रहे हैं। हमारी ही संस्कृति है जो कि वसुधैव कुटुंबकम कहती है, हमारी ही संस्कृति है जो सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतु निरामयः का मंत्र जपती है, हमारी ही संस्कृति है जो कि धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, इसकी कामना करती है। हमारी ही संस्कृति है जो विश्व के कल्याण की प्रार्थना करती है। प्रधानमंत्री Narendra Modi श्री राम लला विराजमान के दरबार में दीप प्रज्वलित करके आराधना कर रहे हैं और एक अलख भी जगाई है उन्होंने। इस दीप के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि एक अलख है जो जागी है समूचे राष्ट्र में, राष्ट्र निर्माण की। एक अलख जागी है आत्मनिर्भर भारत के निर्माण की। एक अलख जागी है जगत गुरु भारत की संकल्पना को साकार करने की। और प्रधानमंत्री Narendra Modi उसी अप्रतिम दीप का प्रज्वलन करके अपने संकल्प को सिद्धि के लिए, उसे और दृढ़ता और विश्वास प्रदान करने के लिए, राष्ट्र की तरफ़ से कामना करने के लिए, पूजा अर्चना करने के लिए इस समय प्रस्तुत हैं भगवान श्री रामलला विराजमान के दरबार में। स्वामी सत्येंद्र दास जी ने तिलक लगाकर और अंगवस्त्र देकर जननायक का अभिवादन किया है और श्रद्धावनत हैं, विनयावनत हैं। प्रधानमंत्री समूचे राष्ट्र की ओर से संत महात्माओं, मनीषियों और समूचे नर और नारायण की संकल्पना को साकार करने में लगे समस्त व्यक्ति के सामने। Ayodhya उस सनातन संस्कृति का प्रतीक है जिसने उदार हृदय से सभी धर्मों को और संस्कृतियों को शरण दिया।
Ayodhya की महिमा चारों भुवन में व्याप्त है। ये भगवान श्री लक्ष्मी नारायण के साक्षात अवतार की भूमि है। ये भगवान श्री राम के जन्म स्थान की भूमि है। Ayodhya की महिमा और गरिमा जगत प्रसिद्ध है और आज जगत गुरु भारत की संकल्पना को अपने मन में सजोए और प्राण प्रण से अहर्निश प्रयासरत प्रधानमंत्री Narendra Modi भगवान श्री राम के, श्री राम लला विराजमान के दरबार में पहुंचे हैं राष्ट्रमंगल की कामना करने के लिए। युगों युगों की साक्षी है ये Ayodhya की पावन धरती। कहा गया है Ayodhya मथुरा माया काशी कांची अवंतिका पुरी द्वारावती चैव सप्तैते मोक्षदायिका। मोक्षदायी नगरों में सर्वश्रेष्ठ स्थान हासिल है Ayodhya को। विश्व प्रसिद्ध है भगवान श्री राम की नगरी Ayodhya और भगवान श्री राम रामलला विराजमान की परिक्रमा कर रहे हैं, प्रदक्षिणा कर रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi, राष्ट्रनायक Narendra Modi, परिव्राजक Narendra Modi, सन्यासी Narendra Modi, स्वप्नद्रष्टा Narendra Modi और भारतीय संस्कृति के संवाहक अग्रदूत के रूप में Narendra Modi, भारत भारतीयता के प्रतीक के रूप में Narendra Modi. हमारी ही संस्कृति कहती है, भगवान श्री राम ने Ayodhya की महिमा का गुणगान करते हुए लक्ष्मण से कहा कि अपि स्वर्णमयी लक्ष्मण, अपि स्वर्णमयी लंका मेना लक्ष्मण रोचते, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है और इसके लिए समर्पित तन मन और प्राण है। इसी भावना को आत्मसात करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचे हैं भगवान श्री राम के, श्री राम लला विराजमान के दरबार में।
Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.